नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, जिस पर आपको एकदम स्टिक जानकारी सबसे पहले दी जाती है। हम बात करने वाले हैं Rajasthan SI एग्जाम को लेकर। आगे के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखिए, आपका रिजल्ट है वो पहले आएगा या फिर ये सुनवाई आपकी होने वाली है, ये उनतीस तारीख को अभी फिक्स की गई है। मैं पहले आपको वो दिखा देता हूँ, रिजल्ट को लेकर जो अपडेट आई है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पेटिशनर सुमित शर्मा ही है और इसकी सुनवाई यहाँ पे फिक्स की गई है हाई कोर्ट के द्वारा उनतीस नवंबर को, ठीक है, उनतीस ग्यारह को, मतलब आज से चार दिन बाद आपकी सुनवाई है वो फिक्स की गई है। तो रिजल्ट क्या सुनवाई तक रोका जाएगा या फिर रिजल्ट आपका कल ही आ जाएगा, ठीक है, इसको लेके हम यहाँ पे बात करने वाले। कोर्ट नंबर ग्यारह में आपकी सुनवाई होगी, ठीक है। तो ये मतलब ये बारह बीस को ही थी कोर्ट नंबर ग्यारह में, अभी आपकी अगली सुनवाई है वो उनतीस तारीख को होने वाली है। तो क्या रिजल्ट आपका पहले आएगा? क्योंकि देखिए सुप्रीम जो अपने हाई कोर्ट में जो पहले सुनवाई हुई थी उसमें हाई कोर्ट ने ये बोला था कि भाई क्या आरपीएससी को ये भर्ती रद्द करके फिर से करवानी चाहिए ये परीक्षा, इसके ऊपर जवाब मांगा था आरपीएससी से, और अब इसकी सुनवाई है वो उनतीस को होने वाली है। लेकिन एक और अपडेट निकल के आई है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, पहले वो देख लीजिए।
क्या English बोलने से लगता है आपको डर? तो डरना बंद कीजिए और Doubtnut के English Speaking Course के साथ आज ही जुड़ जाइए, जहां English के टॉप एक्सपर्ट आपको हिंदी भाषा की मदद से English बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप English बोलने में हिचकिचाते हैं या आप अपने इंटरव्यू के लिए English सीखना चाहते हैं, अपने आप को English में हीरो बनाना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए है। आज ही Doubtnut App पर आकर कोर्स खरीदिए और अपने खुलकर English बोलने के सपने को पूरा कीजिए।
ये खबर है जी राजस्थान की तरफ से। इन्होंने क्या बताया है वो और देख लीजिए आप। इन्होंने बोला है कि लगभग नौ महीने बाद इंतजार होगा समाप्त। एसीएफ की जो परीक्षा का रिजल्ट आना है वो है। इसके अलावा इन्होंने ये बताया है कि सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा का परिणाम भी होगा इसी महीने में जारी, ठीक है। तो इन्होंने ये बताया है, कहाँ से इनका जानकारी मिली, मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इन्होंने ये बताया है कि इसी महीने में, मतलब इस महीने के कितने दिन बचे हैं, इस महीने के दिन बचे पाँच, ठीक है। तो कल शुक्रवार है, शुक्रवार को रिजल्ट आ सकता है। अगर कल नहीं आता है तो फिर उनतीस को आएगा, उनतीस को सुनवाई है। तो क्या फिर आ, कल ही इसका रिजल्ट रिलीज कर दिया जाएगा सुनवाई से पहले? क्योंकि जिस हिसाब से गवर्नमेंट जो राजस्थान सरकार तैयारी कर रही है, जो हर किसी में तेज़ी से जो काम कर रही है, तो हो सकता है सुनवाई से पहले ही इसका रिजल्ट है वो रिलीज़ कर दिया, कर भी दिया जा सकता है। तो वो देखिए आपको कल पता चल जाएगा। अगर कल रिजल्ट नहीं आता तो फिर सुनवाई के बाद ही आएगा, ठीक है। सोमवार को आपकी सुनवाई होगी और उसके बाद ही आपका फिर रिजल्ट है वो रिलीज़ किया जाएगा।